बताने जा रहा हूँ ChatGPT के बारे में। ये एक एआई बेस्ड सिस्टम है जो आपके टेक्स्ट इनपुट को लेकर टेक्स्ट आउटपुट जनरेट करता है। ओके, जैसा कि एआई की डेफिनेशन है कि एआई मीन्स एक अच्छा एआई वो है जहाँ पे कंप्यूटर के दूसरे साइड मशीन बैठी है या ह्यूमन बैठा है, जब पता ही ना लगे then you can say that कि वो सही मायने में एक एआई है। तो आजकल ChatGPT की काफ़ी बातें की जा रही हैं। आइए देखते हैं, इसका थोड़ा डेमो देखते हैं। ओके, तो आप इससे कुछ भी क्वेश्चन पूछेंगे, जैसे एक ह्यूमन से पूछ रहे हैं और वो उसी तरह आउटपुट देता है। तो आइए देखते हैं कि हम इससे कुछ अलग-अलग डोमेन्स पर क्वेश्चन पूछते हैं। ठीक है, तो चलिए एक बड़ा कॉमन क्वेश्चन है, उसको पूछते हैं। ठीक है, और देखते हैं एक ह्यूमन की तरह जवाब मिलता है कि नहीं। तो मैं इससे पूछने जा रहा हूँ कि tell me about countries that provide free education for Indians. Okay, तो अब देखिए ये इसने बताना शुरू किया। तो देखिए पहला देखिए जर्मनी आया, फिर फ्रांस, नॉर्वे, स्वीडन। ठीक है, अब देखिए इसके बाद ये बता रहा है, लास्ट में बता रहा है, it is worth noticing that while these countries offer free education, students may need to pay for other expenses. देखिए लगभग एक एक्सपर्ट ह्यूमन की तरह आपको इसका आंसर मिला है कि मान लीजिए कोई एक एक्सपीरियंस्ड ह्यूमन से आप पूछते हैं जिसको इसके बारे में नॉलेज है, तो आपको आपको कंट्रीज की लिस्ट देता और थोड़ा बहुत बताता, ठीक है, और लास्ट में ये बातें भी बताता। ओके, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि, कि आ, किसी एनिमल के बारे में पूछ के देखते हैं। चलिए डॉग्स के बारे में पूछते हैं। Tell me about rare dogs. Okay, तो देखिए एकदम फोकस्ड जवाब दे रहा है, जैसे एक intelligent ह्यूमन जो कि डॉग के बारे में जिसको जानकारी होगी, वो जो जिस तरीके से आपको जवाब दे सकता है वैसा जवाब दे रहा है। इसीलिए इसके बारे में मैं काफ़ी बातें की जा रही हैं, क्योंकि एआई स्पेशली Means natural language processing based AI है। अब देखिए इसी को यदि आप किसी रोबोट वोबोट में डाल देंगे तो क्या होगा कि ये आप बोलेंगे टेक्स्ट टू स्पीच और मींस स्पीच टू टेक्स्ट और उधर से टेक्स्ट टू स्पीच में कन्वर्ट करके ये काफ़ी कुछ आपको सही और यूजफुल आंसर दे देगा। ये फ्री नहीं है, आप जब ज्वाइन करते हैं तो ये कुछ आपको तेरह डॉलर वॉलर का कुछ इनिशियल यूसेज देता है और जिस हिसाब से आप क्वेश्चंस पूछते हैं और उसके आंसर के बेसिस पे उस, उसमें से क्रेडिट्स कम होते हैं। तो अभी फ़िलहाल लगता नहीं है, इन्होंने अभी तो सबको फ्री दे दिया है कि एक यूज़र के लिए आप ट्राई कर सकते हैं। और जब आप इस पर लॉगिन बनाते हैं तो अब आप देखिए अपने क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं। जैसे कंप्यूटर साइंस का होने के नाते मैं कंप्यूटर साइंस के भी सवाल पूछ सकता हूँ। What is blockchain okay आइए देखते हैं। तो ये काफ़ी कुछ एक बढ़िया असिस्टेंट की तरह काम कर रहा है। और और काफ़ी सटीक आंसर दे रहा है। आइए देखते हैं, ऐसा तो नहीं करता कि ये एनालाइज वेनालाइज कुछ नहीं कर रहा है, बस गूगल सर्च करके हमें ला के दे देता है। चलिए इसको चेक करने के लिए इसको सिलेक्ट करते हैं और इसको सर्च करते हैं। किसी पर्टिकुलर जगह से एग्जैक्टली उठा के तो नहीं ला दिया है। तो देखते हैं विकिपीडिया अभी तक तो नहीं मिलता नज़र आ रहा है कि यहाँ पे एग्जैक्ट मैच कहीं कहीं भी नहीं है। देखिए, यदि हम विकिपीडिया को देखें और इसके आंसर को देखें तो यहाँ से blockchain is a digital record of transactions, it consist of a network और यहाँ पे blockchain is a distributed ledger technology और जो इनकी पहली जो सर्च थी, जो जिसमें ये क्लेम कर रहा है कि सबसे ज़्यादा मैच कर रहा है, देखते हैं यहाँ से तो नहीं एग्जैक्ट कॉपी है तो यहाँ भी ऐसा नहीं दिख रहा है कि एग्जैक्ट कॉपी है, ठीक है। Blockchain is shared mutable ledger, इसका मतलब ये है कि एक ह्यूमन की तरह जवाब दे रहा है कि एक ह्यूमन जिसने ब्लॉकचेन को अलग अलग रिसोर्सेज से पढ़ा है और उसके बाद वो इस तरीके का एक कंसाइज्ड कंपाइल्ड आंसर दे रहा है, जो कि इसकी खासियत है, जो इसे एआई बनाती है, अदरवाइज ये सर्च इंजन हो जाता। ठीक है, आइए इससे कुछ और चीजें पूछते हैं जिससे ऐसा लगे कि, कि कुछ ये अपने हिसाब से करता है। जैसे मैं किसी ह्यूमन से कहूँ कि यार एक स्टोरी सुनाओ, या किसी राइटर को बोलूँ कि एक स्टोरी सुनाओ, तो tell me a S T O R Y, okay, और आप देखेंगे कि ए, ये एक स्टोरी सुनाता है। अब जब आप इस, इस स्टोरी को कहीं भी सर्च करने जाएँगे, ओके, तो वो एग्जैक्ट नहीं मिलेगी आपको। ऐसा लगेगा कि इसने अलग-अलग कहानियाँ पढ़ी हुई हैं और इंस्पायर होके एक नई कहानी बनाई है, जो कि इसकी, इसकी पावर है। ओके, तो जैसे मैं इसको, चलिए पोयम पे बात करते हैं। Write a poem on college student. चलिए देखते हैं क्या देगा। देखिए ये आपको पोएम भी लिख के दे रहा है, यानी एक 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 intelligent ह्यूमन जिसके अंदर पोएम राइटिंग कैपेबिलिटी भी है, ठीक है। तो ये सारी जो इसकी पावर्स हैं, इसी के कारण ये एक इसको बोला जा रहा है कि ये एक अच्छा एआई सिस्टम बन के तैयार हुआ है। अब देखिए इसका क्या प्रोस एंड कॉन्स होते हैं, ये कुछ समय में समझ में आएँगे। इस पर काफ़ी समय से काम चल रहा था, बट अभी लेटेस्ट जो अपडेट आया है पंद्रह दिसंबर दिसंबर पंद्रह वर्जन, इसी के बारे में काफ़ी बात हो रही है, अभी भी इस पर काम चल रहा है। और तो आप लोग भी ट्राई करिए और देखिए इसके अंदर क्या क्या कैपेबिलिटी है।